हेलो गाईज गुड आफ्टर नोन आप लो सब कैसे हैं आज सकरती कि आप लोग सब अच्छे होंगे तो अभी दोपार का टाइम हो रहा है तो अब मैं जा रहे हूं आज खाना बनाने के लिए और देखिए इसको तब से मैं सुलानी कोसिस करें कि यह सो जाएगी तो मैं फट बदमास लगई को इसमें और अभी एक आजा से की हाथ खाने का अब नीद भी आ रहा है लेकिन सोने लिए तब से और यहां है मेरी दादी जिसको मन नहीं लग रहा है अभी मापापा साधी में गए वह हैं आप लोग ने पिछला ब्लॉग में देखा था मैंने बताया तो दादी को वहां पे रहती है तो दस बच्छत पर उतरना चड़ना यह करते रहती है कप्रा पसारना और यहां तो उ चाह देंगे तब तक आप ना नतिरी के साथ खेलिए तो वह अभी बैटी है अपना ऐसी तहल दी इधर से उधार इधर से उधार कर रही है और इसको मैं देखे छुला रही हूं सोई की तब ना फिस सब सो जाएगी तब फटा-फट खाना बनाने का त्यारी कर लोंगी ने कि इसका जुला बी जुलते रहेगी और मेरे यहां पे काम भी होते रहा तो मैं अब इस ही तरह काम कर लेती हूं मी सो निय mayonnaise तो क्या कर साथे है पयूला जूला त्यों हो कर ल eerste हतुब तो मिनाट शिप सोई और तो मैं फटा पट बरतन थो ली अदेखिये इसका सुभा हो गया है अधर दो मिनाट सोना है बस हम इसको छोड़ दिये इच्छोएंगे तो इसका रोने से लिए अपना खेल दिये तो छोड़ देखिये कि फिर आपकर काम कर लेते फिर हो यी तो लेना ही है मुझे तो आलू और इसे जो करके ते वो डाल दीने हैं और इसे प्राइ कर लिया हैं इसे हम डगड़ करके पकाएंगे तो यहां मेरा लांग हो चुका है और भगड़ में आप मुझे देख सकते हैं मैं एक ते भूला भी जुला री हो तब से परस्माशि यी बणकी है इसे निकाल रहा है और फटा फट इंडेक्शन बंद करके इसामारा लगेने लगे नूं कि एक हाल से निकाल देना इसकी तरह मुझे काम मैनेज करना पड़ता हैं एक हाल से झूला बी जूला और एक हाथ से काम भी करो तो मेरा हाथ से वो नी रहा है तो इसे मेरा प्तब पैल से ला लेती हूं और फटा-फट इसे निकाल देती हूं यहां देखें मेरा मसाला भी डेली है मसाला में सब्सक्राइब के लिए रख दिया है तो यहां देखें मेरा तेल करम हो चुका है तो हम इसमें डाल देए थोड़ा सा जीरा जीरा को मैंने यहां पर ढाल दिया है तो जब यह लाल हो जाएगा तो वह हम डाल देखें मिर्पीस के रखा हुए है दो प्यार, स्वाचल लासूर और एक चमर सर्थो प्यार के मेरा मसाला बढाँगी इसलिए कि इसमें डालते नहीं है हमारे जी लांख बिलाता दाल लेता है। तो नमक, हुथ होड़ाले, बिलता हो रलस है यहां जाला हम यहां मैं बज आटाल सकते हैं। आप यहां टाल सकते हैं। यहां झाल सकते हैं यहां पे दो चम Springs के नमक जाल दी मृथ्ट करीड़ा हाफ स्पून हल्दी , और यहां यह जीरा धुमिया सबका एक चमच और दो बस और मैं कुछ मसाला नहीं डाल रही साथी मैंने याँ पर तमांता कटिंग डर के रखने आगा है वो डाल दे रहे है और सब को अब हम कर देंगे मीक्स मीक्स तो हमारा मसाला फ्राय हो गजब तक की इसमें तेले जो होते हैं तो इसे कम शे कम यह पंदबिनेट लगेगा फिक्ली कामास में हम आज को मसाला को पाएं कि उतना ज़्यादा ते लगता है मसाला हमारा खाने में भी सब्दी बहुत जादा ही सादिस्स होता है तो हमें आपे बुशते हैं, तो हमें 5 मिलट के बाद, फिर आपको दिखाएंगे कि हमारा मसाला बुशते काईसे हुआ है इसे हम रिट-बिट में चला तरहेंगे जिससे कि हमारी मासाला लगेगा नहीं तो में चला दें और धाफ करके मसाला को पकाईए एक तर मेरा देल है हम इसको बूच करके रखा स्वरजन को उसे डाल दिया है आप इस में डाल देंगे पानी पानी इसमें हम इतना डालेंगे कि हम में ग्रवी पतला रगना चावल में खाने के लिए तो हम ज्यादा करके पानी डालेंगे कि इसमें आलू बेगर भी सीजेगा धक करके फिरी से हम पकाएंगे 15-20 मिनट तक और देखिए मेरे दाजी को यहां पे बैठे बैठे मन नहीं लग रहा है तो सार yakipra उतार के लाएं तो वो फोल्ड कर दे रहिए सब अब कितना काम करवाती है दाजी से विह सारा कपड़ा यहां पर फोल्ड कर देए और हमारा सब्जी बन करके रेडी हो चुका है बहुत ही जादा सांदा और टेस्टी है तो चलिए अभी खा करके बताएंगे ये कैसा बना है दादी का खाने लग क्या है साथ ही मेरा भी और यहां बाबु सो रही है तो मैं इस तरह पैसे ला दे रही है कि जग न जाए तक मैं तो मैं भी आराम से खालूंगी कैसे बना है दादी सब्जी बना है दादी को अच्छा लगा सब्जी आप लोग भी इस रेसिप्टी को जरू ट्राय करके देखेगा सिंपल भी और टेस्टी भी है तो हम मिलेंगे आप लोग उसे नेक्स्ट ब्लाग में तब तक के लिए बाई